हेलो गाईज स्वागेता आपका अपने न्यू ब्लोग में जो गाईज आप भी मैं हूँ होटल पे और आप भी निकलूँगा मैं उद्यकूर के लिए क्योंकि थोड़ा काम करवाए था गाड़ी का तो आगे के टायरों की किनार चैंज करवाई थी और पीछे का करवाए था अपने यह जो यह लाइट लगवाई थी एक डो तीन लाइट यह तोट गई दी जड़ा घूलता है तो इसके वज़े से तूट गई थी तो एक नंबर प्लेट लगवाई है और इस साइड में भी यह तीन लाइट नहीं लगवाई है और आगे के टायरों की किनार चैंज क करवा दी इसकी विजह से चैंज करवा है तो अभी निकलते हैं यहांसे और मेरे साथ में जाएगा मैरा गुरुद जयपूर तक फिर वहां से बस लेके जाएगा तो अभी निकलते हैं यहां से तो बने रहे ना पूरी व्लोग में और वीडियो को लाइट शेयर कर जरूर करना जो बाई नया चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो जो अभी निखलने जो तो आज का पी टाइम के बाद दिखेया है मेरे गुरू शीट पे और कितने टाइम बाद आया गु इनको जाना है जैपूर जैपूर से लेके आएंगे बस और बस जाएगी कौन से लूट पे जाएगी गुरूप देरादून की चलेगी जैपूर से देरादून अगर कोई भी बाई अगर इनकी बस में ट्रेवल करे तो बोर से देखो इस शक्स को कि अगर इस अगरे शापुरा अलवर तिराय पर यहां पर बंद्रों को डाल रहे हैं जैए क्या ले रहा है राजिस तर्बूज कि अब बूज ले रहा है वह तर्बूज डाल के आएगा मुंद्रों कि और रवही यहां पर बड़ी तादाद में बंदर है तो पीछे रही तर्बूज टार देवाई है हुआ हुआ है हुआ है यह देखो पूरे आ जाएंगे याई पर अरग आ यारी जाए राजेज राजेज यहाँ पर डालके फिर निकलते हैं यहाँ से और यहाँ कोई भी ट्राइवर भाई इदर आए तो यहाँ पर जरूर डालके जाए करो यहाँ आए देदे चला जाए तो दोस्तों यह साफ राज से परवाएंगे फी गाड़ी में यूरिया और यहाँ आनंद ओटो मॉबाइल राज़े टंकी खोल रहा है तो रोग आधी आधी खाली हो गिया ना आए लोग नको मन रहें तो दोस्तों अभी पर आधी आधी खाली हो पहुंच गए दोलत पुरा है और गाई अभी दोलत पुरा हमें बज रहा है सामके नो क्योंकि थोड़ा साफ पुरा में रुख गए कोई गाड़ी आई थी इसके पास में और जक्दीश भाई निकल गए उसके साथ में हमारे को पहुंचना है सुबह नो दस बजे तक उच्छे पहले तो लेवर आती नहीं है नो दस बजे आएगी उदर कोई नो एंट्री वगरा है नहीं आराम आराम से जाएंगे तो सुबह तक पहुंच जाएंगे वहां पे क्योंकि रोड भी बिल्कुल एवन रोड मिलेगा हमें पूरे उद्यपुर तक फस क्लास कहीं पे बरेकर भी नहीं है अभी इस रास्ते में वाराम से सफर निकल जाएगा हमारा और अभी गाड़ी चला रहा राजेश भाईया एक भाई ने कमेंट गिया था अगर तुमारा दसजार कट जाता न तो चिल भाईया चिल हो जाती तुमारी फिर मारा राजेश की चिल भाईया चिल निकाल दे था इधर रख तेरे को कितनी बार बोल दिया डिवाइडर के पास गाड़ी मत लेके जाया अगर फिर तू उसी लाइन में जाता है इधर रख अगर बीच में आगर जगया है तो कि यह थोड़ा लापरवाई करता ही है इसको कितना भी समझा लो मैं हर बार बोलता हूं डिवाइडर के पास नाइटों चाहें दिनों फेस्ट लाइन में गाड़ी कभी भी मत रखागा क्योंकि अपनी गाड़ी ऐसी है कि इमर्जेंशी ब्रेक बहुत कम आएंगे अगर उ एक्स पर एक्स माल हो तो बात दूसरी है कि नोर्मल माल हो तो बीच की लाइन में चला कर आराम से समझे भाईया कि ना ही समझे आज बड़ा खुस हो रहा है तू राजेस है कि दोस्तों पहुंच गए जैपूर और जैपूर हैं हम 200 फिट आज में रोड पे जाने वाले हैं और भाई साम के टाइम पे इतना ट्राफिक होता है यहां पे लेहर्ट कि यहां से जैपूर शीटी के अंदर गया है जीदा अजमेर हाइवे पे इतना इतना मंबाई ग्यारा सो पांशट किलोमेटर हो जो बाई यह जा रहा है सिटी में वो गाडियां जा रही है वो गाडियां कोटा वागरा के लिए जा रहे हैं आसे हैं हम भी लगवाएंगे भाईयां यह ओरन का भी भाईयों का कमेंट भी आता है होरन बद्रंग्पली वाला लगवाएंगे राजेश अब एक दो चक्कर के बाद में लगवान आई है अपने को जो गाई यह जैपुर सिटी यह रास्ता जा रहा है जैपुर सिटी में और वो जा रहा है जैपुर बाई पास पे गोटा वाला अज भी ज्यादा है जैपुर सिटी तो आज भी ज्यादा है जैपुर सिटी तो नहीं लग रही तेरे को जो यह बाई जैप अज मेर हाई वे और अज मेरी यहां से है 121 किलोमेटर यह वाला बोड मैंने बहुत व्लोग में दिखाया है राजेस बाई हाई वे किंग ओड इस हाई वे किंग की कम से कम भी तकरीबन पांच से छे ब्रांच है एक यह है एक बगरू के पास में है एक हमारे वहाँ पर बाबरू है एक बैरोड है अंदल बहुर भी कहीं होंगी लेकिन यह तो मैंने देख के रखी हुई है चार पांच ब्रांच को मैंने देखी हुई है इधर लेले भूत नहीं के